पुलीस कहती है कि 11 अप्रेल 2016 को 100-500 लोग जिन में केंद्रीय राज्यमंत्री स्पी सिंग बगेल भी शामिल थे उन्होंने बिना अनमती के आगरा में लगबग 4 घंटों तक सभा आयोजित की जबकि उस समय उस शेत्र में सेक्शन 144 लागू था हुआ ये है अब कि आगरा की एक MP MLA कोट ने सबूतों का आभाव बताते हुए इस केस में बगेल समय दस और लोगों को बरी कर दिया है आज के जमाने में जहां कोई भी हरकत फोन के कैमरे से बचती नहीं है बच नहीं पाती है आखिर इतनी बड़ी सभा आयोजित करने का आरोप अदालत में साबित कैसे नहीं हो पाया आईए जानते हैं पूरा मामला आखिर था क्या अब ये मामला है अप्रेल 2016 का जब समाजवादी पार्टी के एतमातपुर नगर अध्यक्ष मुस्लिम खान पर 5 अप्रेल को एक पिछडे वर्ग के सबजी विक्रेता नरोतम सिंग बगेल को पीतने और उनके साथ आपत्ती जनक हरकते करने का आरोप लगाया गया था इसके विरोध में स्पी सिंग बगेल ने 8 अप्रेल 2016 को महापंचायत करने का एलान किया अब उस समय 31 मार्च 2016 को एतमातपुर सब डिविजनल मैजिस्टरेट पुर्शोत्तम दास गुपता द्वारा अल्रेडी धारा सेक्शन 144 के तहत एक आदेश जारी कर दिया गया था ज पुर्सिक्यूशन केस के मुताबिक इस समबन में उस समय एतमातपुर एसेचो ब्रहम सिंग ने यह भी दावा किया था कि मुस्लिम खान मामले के सभी आरोपियों को 10 अप्रेल तक गिरफतार कर लिया था और बगेल और उनके समर्थकों को एक नोटिस के माध्यम से गिरफ तक भाशर दिये गए इस मामले में 38 38 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज हुआ जिसमें से 25 आरोपियों ने कोट के सामने उपस्थित होकर अपना जुर्म सुविकार भी कर लिया कोट ने उनको जुर्माना अदा करके बरी कर दिया साथ ही दो आरोपी नीतू और सोमेंद्र की पत्रावली अलग कर दी गया उनका केस अलग कर दिया गया मातर 11 लोगों के खिलाफ अब कोट में सुनवाई हुई पुलीस ने अपनी तरफ से साथ कभा पेश किये जो सभी पुलीस वाले थे जवाब में जो आरोपी थे उन्होंने ये कहा था कि इस केस में जिसने कंप्ले निंकी दुनिया में सभा कोई वीडियोग्राफ वा फोटो सभा का नहीं लिया गया और नहीं कोट में प्रस्तुत किया गया उन्होंने कहा कि ये मामला राजनीती से प्रेरित है और उन्हें साजिशन फसाया जा रहा है सभी को बरी करते हुए स्पेशल जज MP MLA कोट के अर गयी थी तथा मौके से कोई भी जंडा, बैनर वा पोस्टर इत्यादी बरामद नहीं हुआ था अनकोट गवाहों के बयान को देखते हुए कोट ने माना कि प्रॉसिक्यूशन पुलीस के केस को पूरी तरह से साबित करने में एकदम फेल हुई है विफल हुई है Hearing के दौरान कोट ने ये भी देखा कि किसी भी आरोपी को मौके से गिरफतार नहीं किया गया था और उसने कहा कि Witnesses के बयानों में, गवाहों के बयानों में एक गंभीर विरोधा भास है, Contradiction है For example, उन्होंने कहा कि गवाहों में से एक थे Constable Manvendra Singh, उन्होंने prosecution के case का समर्थन किया था, लेकिन defense lawyer के द्वारा cross examination करवाने पर उन्होंने कहा कि उन्हों, उन्हें नहीं पता कि आरोपी घटना स्थल पर मौझूद थे या नहीं, और उन्हें इस बात की भी जानकारी नहीं कि पुलीस ने उस बैठक के स्थान से उस सभा से कुरसियां और टेबल को जब्त किया था कि नहीं, अब कोट ने खास करके इस बात पर भी गौर किया कि इस case में सभी गवाह पुलीस से थे और कोई independent या स्वतंत्र विटनेस नहीं था, इस पर पुलीस का ये कहना था कि इतन अब कि इतना स्थल पर उपस्तिक जनता क्योंकि ये रोट पर हो रहा था पूरा मामला, उन लोगों की गवाही महत्वपून हो सकती थी, लेकिन पुलीस ने उनकी गवाही लेने की पूरी तरह से कोशिश भी नहीं की, होट ने ये तक कहा कि अगर पुलीस ने स्वतंत्र ग गवाही देने से इंकार कर देते तो उनके खिलाफ कारवाही की जा सकती थी, तो आज से महस साथ साल पहले जब हर किसी के हाथ में स्मार्ट फोन पहुंच चुका, आगरा जैसे बड़ी शहर में एक जन सभा आयोजित की जाती है, वो भी केंद्रियर राजमंत्री की, लेकि केस की मज़िदार बात यह है कि पुलीस ही धारा 144 लगाती है, पुलीस ही नेता के खिलाफ केस भी रजिस्टर करती है और उसके बाद पुलीस के पास इस मामले में ना तो कोई स्वतंत्रक गवाह है और ना ही कोई सबूत, दप्रिंट के लिए मैं पूर्वा मंधानी, ऐसे और वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर फॉलो करें, हमारी वेबसाइट पर भी जाए और हमें सोशल मीडिया पर भी फॉलो करें